नवश्कार विद्यार्थी गवर्ण, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मिद रखती हूँ कि आप सब स्वस होगे तो आज हम कक्षा 5 की हिंदी सिपढ़ेंगे हुमारे पहले पार्ट का नाम है याता यात, यहां एक चित्र पार्ट है बगी चामा आपने देखाई चे के शरस मज़ाना फुवारा चे हमें आपने जोईशू के हिंदी मा तो हम देख सकते है कि इस चित्रों में हमें सुन्दर परवत दिखाई दे रहे है उसके पीछे से रेल गाडी हमें आती हुई दिखाई दे रही है और उसके परवत के उपर हम हेलिकोप्टर और हुवाई जाहाज को उड़ते हुए देख सकते हैं सड़क पर हम देख रहे हैं कि एक मोटर कार चल रही है और दो स्कूटर चल रहे हैं सड़क की किनारे हमें एक खुब सुरज सा बगीचा यानि की गार्डन दिखाई दे रहा है और हम देख सकते हैं कि बगीचे में बहुत ही सुन्दर सुन्दर फूल खिले हुए हैं हम बगीचे में हरी भरी घास भी देख सकते हैं बगीचे में हमने देखा कि वहाँ पर सुरज मुखी, गलगोता, गुलाब, मोगरा, आधी जिस से फूल हमें दिखाई दे रहे हैं और वहाँ की घास भी कितनी हरी भरी है हम चित्र में देख सकते हैं कि दो लड़के हैं वहाँ पर बगीचे में खेल रहे हैं और एक पानी का बहुत ही सुन्दर साफवारा बगीचे में हैं बगीचे में हमें दो पेड दिखाई दे रहे हैं और हम देख सकते हैं कि वहाँ पर दो लोग बेटे हुए हैं पिद्यार सिमीत्र हमें आपने नीचे अभ्यास आपेलो चे ते जोशो तो तेमा आपने कहेलू चे अभ्यास मा पेलू के चित्र देखकर फूलों के नाम की सुची बनाईए एटले के चित्र जोईने तेमा आपेला फूलों नाम नी विगतों लखों तो आपने जोई शकिये छे के आपने तेमा सुर्य मुखी गलगोटों मोगरों गुलाब अने जासमिन नू फूल देखाई रही हुँचे तो आपने शो लखी शो के चित्रों में हमें सुरज गलगोटा, मोगरा, गुलाब जैसे आदी कई फूल हमें दिखाई दे रहे हैं। बीजो प्रश्ना आपने कहेलों छे के चित्रों में नहीं हैं एसे फूलों की सुची बनाईये। बीजा प्रश्णमा आपने चित्रों मा नथी देखाता ते फूलों नामनी सुची बनावानु कहेलू छे तो आपने जोय शकीये चिये के तेमा आपने कमल, चमप, चमेली जेवा फूलों देखाई रहिया नथी तो आपने प्रश्णमा उत्तरमा लगसू के चित्रों में हमे कमल, चंपा, चमेली आदी जेसे कई फूल नहीं दिखाए दे रहे है हवे अपने पाठ्य पुस्तक ना पेस नंबर बे पर जोईशू पाठ्य पुस्तक ना पेस नंबर बे पर आपने खुबद सरच चित्रों आपैलू चे आपने चित्र माँ छोई शकीए चीए के त्रोन नाडी रिना वरुक्षों चे पाणी माँ आपने एक नानी नाव एटले के हिंदी माँ तेने नौका के वै नौका आपने तरती चोई रहिया चीए और एक हने आपने चोई शुके एक मोट्टू बदू जहाज चे हमें आपने तेने हिंदी माँ समझ सू हम देख सकते हैं कि हमें वहाँ पर एक छोटी सी नाव और एक बड़ा सा जहाज पानी में दिखाई दे रहा है सडक पर हमें एक बड़ी सी बस दिखाई दे रही है बस के पास हमें ओटो रिक्षा चलती हुई दिखाई दे रही है चित्रा में हम देख सकते हैं कि दो नाड़ियरी के पेड के पास एक छोटा सा मकान है हमें आपने चित्रा ना आधारे प्रश्णों ना जवाब अपनो प्रयतना करशू तरीच्या प्रश्णों मा आपने गेहामा आवयो चै कि चित्रा देख कर याता यात के साधनों की सुची बनाईए ऐộtले के चित्रा मा जोईं ने वाहन व्यवहर ना साधनोंना नाम लगों तो आपणे जोई शकिये चीए के चित्रा मा आपने एक ना निकडी नाव पची एक मोटी नाव लेगे जहां जोवा मोडे चे अन्य आपने चित्रमा बस अन्य तेनी बजुमा रिक्षा पन जोई शकीए चीए तो आपने प्रश्णना जवाब मा लगसू कि चित्रों में हमें यतायाद के ओटो रिक्षा के पास एक बस और पानी में एक नाव और एक बड़ासा जहांच तेरता हुआ दिखाए दे रहा है चोधा प्रश्णना आपने कहें लूचे के उन यतायाद के साधनों के नाम बताईए जो चित्रों में नहीं है तो अपने एउग केहवां मावईयुँझे के तोमें एइश वाहन व्योखर ना साधनों नाम लखो छे चित्रों में आबर पdefense नाहीं तो आपने लग्षू के हमें चित्रों में हेलिकोप्टर, होवाई जहांज, साइकल रिक्षा, तांगा गादी, उंट गाडी, आधी कहीं हमें यातायाद के साथ दिखाए दे रहे नहीं है हवे आपने पाठे पुस्तक ना 25 पर जोशू, तेमा आपने कहे लूचे, कि आपने जिन यातायाद के साधनों के नाम लिखे है, उन्हें नीचे दी गई तालीका में वर्गी करूत कीजी, एटला आपने केवा मावियू छे, कि आपने जे पन वहन वेवहर ना साधनों नाम तेने आपने आमा वर्गी करून करवानू छे, एटलेके अलोग अलोग पाड़वाना छे, तालीका वन एटलेके वर्गी करून पेला मा आपने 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 लूचे, दो पहिये वाले, एटलेके 2 पहिये वाले, एटलेके 3 पहिये वाले, एटलेके 3 पहिये वाले पच्छी यापन नाइपन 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 मोटर कार पच्छी आपने घहलूचे कि चार से अधिक पहिये वाले तो उसमें हम लिखेंगे बस और रेल गाड़ी तालीका 2 लेके वर्गी करोन बेमा आपने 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 लूचे कि सड़क पर चलने वाले याता यात के साधन तो पहले में हम लिखेंगे सड़क पर चलने वाले याता यात के साधन साइखिल, रिक्षा, मोटर, बस, रेल, आदी हवा में उड़ने वाले याता यात के साधन एटले के हवा मा उड़े तेवा वहन व्योहरना साधन तो एमा आपने लखीशू हवाई जहाज और हेलिकोप्टर एटले के एरोपलेन अने हेलिकोप्टर तीसरा पानी में चलने वाले याता यात के साधन लेके पानी मा चलता होई तेवा वहन व्योहरना साधन तो उसमें हम लिखेंगे नवका और चाहाज विद्यार्थी मित्रों हवे आपने पाठ्या पुस्तक ना पैस जंबर चार पन जोशूद तेमा आपनने के हुआ मावियू छे के निचे दिये गए टिकिट का चित्र देकर प्रश्णों को उत्तर दीजी आपने अपनने नीचे बे टिकिट ना चित्रों आ पेला छे अपने तेना पर्थी प्रश्णों ना उत्तर लखुआवना चे पेलो प्रश्ण आपनने पूँच्यों छे कि यहाvenir है एटले कि आशूँं छे तो आपने जोई शक्किये छे गहीं आपने बे टिकीट देखाई छे आ टिकीट नूँ छित्र छे ते रेल गाड़ी एले कि ट्रेन नूँ छे आने आ टिकीट नूँ छित्र छे ते बस नूँ छे तापने लखी शुपेला प्रस्णामा के यह टिकीट के चित्र है दूसरे प्रश्ण में हमें कहां गया है कि बस का टिकीट कहां से कहां तक्का है एटले कि बस नी टिकीट चे ये क्यां थी क्यां सुधी नी चे तो आपने जोई शकीये चीए कि आपने कहेलू चे कि हदाद थी चीलोडा तो आपने शो लखवानु कि बसका टिकीट हदाद से चिलोडा तक्का है तीसरे परश्ण में हमें कहां गया है कि रेलवे का टिकीट कहां से कहां तक्का है तो त्रीजा परश्ण में आपने जोय शकीये छीए कि लेह खुचे कि मुंबई सेंट्रल थी अमदावाद तो आपने जोई शकीये चिये के बसने टिकीट मा आपने भाड़ू छे दे 11 रूपया आपेलू छे तो आपने लखीसू के बसकी टिकीट में किराया 91 रूपय है पाचमा प्रश्णमा आपने कहेलू छे के रेलवे का टिकीट पड़ कर किराया बताया लेकि तमे रेलवे नी टिकीट जोई ने आमने भाड़ू कहू तो आपने जोई शकीये चिये के रेलवे नी टिकीट मा लूँ छे के रेलवे के टिकिट का दिनांग बताई है एटले के रेलवे नी टिकिट नी तारिक बतावो तो आपने जोई शक्किये छी रेलवे ना टिकिट में आपने तारिक हापे लिजे छे चे अग्यार अग्यार बेहजार अग्यार अग्यार नोवेंबर बेहजार अग् कहां टिकित लगता है एटले के bus औने rail gybg कई जगे गया एटिकित लागे चे सातमा प्रुष्ण माँअप पड़े जो यू क्या आपन नेव के खोवा मालिव चे क्या बिस औने rail rail गादी सी वाई जयां कियां टिकित लागे चे तो आपने ज़ाणिये जी छीए के बस औने रेल गाडी सीवे आपने हवाई जहांज एटले के एरोप्लेन अने हेलिकोप्टर मा अपने टिकीट खरीद भी पड़े छे तो आपने सातना प्रस्नाना जवाब मा लगशू बस और रेल के अलावा हवाई जहांज और हेलिकोप्टर में टिकीट लगता है निच्चेना प्रश्नला आपने किहमा मा व्युजे के निचे दिये गए चित्र का आउलोगन करके भेद स्पष्ट कीजी एडले कि आपने चित्र माथी भूलो ओलगवानी चे तो आप रावड की तमारे तमारी ज़ाते घरे करवानी चे हवे आपने पाठ्या पुस्तक ना पेज नंबर पांच जोशू अठ्या पुस्तक ना पेज नंबर पांच पर अपने खाली जगेवा आपेली चे के तुम किस प्रकार जाते हो एले तमें कोई रितना जाओ चो पहलू आपेलू चे के मामा के घरे लेके मामा ना घरे बीचू आपेलू चे सिनेमा देखने एटले के पिच्चर जोवा त्रीचू आपेलू चे स्कूल एटले के श्याड आया और चोथू आपेलू चे बाज़ार एटले के बजरमा तो आप रहुरू थी तमारे तमारी घरे जाते करवा नीचे कि तम्हें मामा ना घरे, पिच्चर जोवा, स्कूले औने बज़र मां कई रीते जाओ छो नीचे आप पड़ने कहलो छे कि तुमने इन में से किसकी सवारी की है अगर हाँ तो सही ना तो गलत का निशान लगाओ नीचे तमने चितरों आप पेला छे औने तमने कहलो छे कि मैंने सवारी की है तो साचुन मैंने सवारी नहीं की है तो खोटो तमारे लखवानू छे अपने पाटिये पुस्तक ना पेज नमबर छो पर जोस होते हैं आपने कहेल उचे के पढ़िये समझिये और सही का निशान लगाईए तो तमने सवारियों आपने लिचे जमके घोडा गाडी, मोटर, उट गाडी और बेईल गाडी पचे आपने रेल गाडी, और कहेलू चे के टिकिट लगेगा, पैसा लगेगा और मुफ तो तमे विचालो जोईए के माथी केमा टिकिट जोशे, केमा पैसा जोशे और केमा तमने मफतमा जवाब माड़ चे आप रवडुदी तमे तमारी घरे जाते करो निचे आपने नामांकित फूलो के नाम लिखे एव केहलू, चे लेगे आपेला फूलो नाम आपने लखवाना चे तो आपने ओड़के चकिये ची है के पैलू फूल क्यू चे लेगे कमल, तो पैलू फूललो नाम सूँचे कमल तो आविरीते तमें बाकी ना फूलो जोईने ते ओकिया चे तेमने ओड़ोखवाने तेमना नाम लखवानो प्रयोतना करो अब आपने वाठे पुस्तक ना पेस नमबर साथ पर चोशू पेस नमबर साथ पर आपने कहेलू छे के निमने लिखित चित्रों के आधार पर कहानी लिखी एले के आपेल्ला चित्रों मुझो बापणे आपने वार्ता लखवानी छे आपने हैं वार्ता समझी लई आपने आपने अपने स्वापोथी मा लखीशू तो पहला चित्रमा आपने जोई शकी है चीए के गो वाडियों छे ते घणी बधी बकरियों लाईने बध बकरियों ने चरावा माटे आवियों छे अने ते एक खुला मैदान मा आवियों छे तो बीजा चित्रमा आपने जोई शकी है चिये के ते चे यो बधाने बोलावे चे तो आपने या वर्ता समझ चूँ तो हम देख रहे हैं कि एक दिन चर वहां अपनी भेड़ बकरियों को लेकर एक वन में आया हुआ है वहां पर उसकी भेड़ बकरिया चर रही है और कुछ देर बाद उसे अच्छानक की मज़ा करने की सूजी और वो गाउवालों को चिला कर कहता है कि शेर शेर यानि कि शेर आया शेर आया बचाओ बचाओ ऐसा वो कहता है उसकी आवाज सुनकर सारे गाउवाले दोड़ कर आज जाते है फिर वो कह रहा है चोथे चित्रों में हम देख रहे है कि वो हस रहा है और गाउवाले वापस जा रहे है तो वो कह रहा है कि मैं तो सिर्फ मजा कर रहा था थोड़े दिनों के बाद वो वापस से अपने बेड़ बकरियों को चराने के लिए वन में ले आया है और उस दिन सच में शेर आता है वो सच में चिलाता है शेर आया शेर आया पर तब कोई भी उसकी मदद के लिए आता नहीं है और आखिर चित्रों में हम देख रहे हैं कि वो कई बेड़ बकर्यों को शेर खा रहा है और चरवा हाँ है वो पेड़ के उपर चड़ गया जान बचा कर पेड़ के उपर चड़ गया है तो विध्यरती मित्रों वार्ता उपर तिया आपने सिखवा मोले चे कि अपने कोई दीवस कोईनी साथे मचा कर वी जोई ए नहीं चे आरे वह वारी। पहला बधानी साथे मचा कर ने कीदू के सीण सीः बने बचाओ आओ तियार साचे कह गाम नालोको गाउं वाड़ा विचारे छे कि आतो खाली मजा कच करे छे अपने पाठे पुस्तपना बेस नंबर आट चोई शुते मां कहे लू छे कि मातरू भासा में अनुवाद कीजिये लेके गुजर्यती मां आप पड़े भासांतर करवानू छे पहलू कहे लूचे कि कमल हमारा राश्रिय फूल है तो एनुवाद आप लगीशो कि कमल आपनो राश्रिय फूल छे बी जुआ पे लूचे कि मद्धु मक्हिया फूल पर बेटती है तो एनुवाद भासांतर थाए कि मद्धु माक्हियो फूल पर बेसे छे त्री जू आपे लूचे के मुझे बेल गाड़ी में बेटना पसंद है एटले के मने बड़त गाड़मा बेस हुग में छे चोथू आपे लूचे के ओटो रिक्षा के तीन पहिये होते हैं एटले के रिक्षा ने त्रोन पैड़ा होई छे नीचे आपने आपे लूचे के योग्यता आने विस्तार के अपने ही जोशो के साइकल ने हिंदी मां सूं कहवाई तो के साइकिल स्कूटर ने हिंदी मां सूं कहवाई तो के स्कूटर रिक्षा ने हिंदी मां रिक्षा कहवाई छे बस ने पन हींदी मां बस कहवाई चे, ट्रेंड ने हींदी मां ट्रेंड कहवामां आवे चे, हेलिकोप्टर ने हींदी मां हेलिकोप्टर कहवाई चे, विमान ने हींदी मां विमान कहवाई चे, जहांज ने हींदी मां जहांज कहवामां आवे चे, स्टीमर ने हींदी मां स् पार केहवाई चे बड़त गाड़ाने हिंदी मां बैल गाडी कहते है एटले के बैल गाडी कह ये उट गाडी ने हिंदी मां उट गाडी कहवाई छे खोडा गाडी ने हिंदी मां खोडा गाडी अल्प विर्याम गरिना पेलू छे कि तांगा एटेके तांगा पन कहवाई छे अने मोटर साइकल ने हिंदी मां मोटर साइकिल कहवाई छे तो विद्यार्थी मित्रों तमने आप पार्ट भणीने खुब जुमजा आवी हासे आना पचीनों पार्ट छे तेवड़े पचीना विडियो मां छोशू थेंक्यू नश्कार विद्यार्थी गवाण कैसे हैं आप सब मैं उम्मिद रखती हूँ कि आप सब स्वस होगे तो आज हम कक्षा पांच की हिंदी से पढ़ेंगे हुमारे पहले पार्ट का नाम है याता यात यहाँ एक चित्रपार्ट है